दोस्तों CP plus DVR का पासवर्ड रीसेट कैसे होता है, आप ये वीडियो देखने इस चैनल पे आए हैं। सो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको चार से पांच स्टेप बताने वाला हूं, क्योंकि गाइस हो सकता है आपका ये सेम मॉडल हो, हो सकता है आपका डिफरेंट मॉडल हो, तो इस वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि अगर आपका इंटरफेस ऐसा नहीं भी है तब भी मैं आपको गाइड करने वाला हूं किस तरीके से आप खुद अपने dvr का पासवर्ड रीसेट कर देंगे। सबसे पहले जो dvr अभी आपके सामने शो करूंगा इसका पासवर्ड रीसेट करेंगे, फिर बात करेंगे बाकी जो इंटरफेस है उसके बारे में। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गुलशन, आप देख रहे हैं CCTV helpline. चलते हैं मेरे dvr की डिस्प्ले पे। तो गाइस आ गए हैं dvr पे, यहाँ पे क्लिक करते हैं और खोलते हैं मेन मेन्यू। सो मुझसे यहाँ से पासवर्ड मांग रहा है। गाइस सबसे पहले आप देख रहे हैं यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन नहीं है। कुछ dvr में फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन होता है, उसके बारे में बाद में बात करूंगा। पहले जो ये मॉडल है इसके बारे में बात कर लेते हैं। मॉडल नंबर आपको नीचे शो हो रहा होगा, ये वाला मॉडल है। तो अगर आपका सेम मॉडल है तो इस तरीके से आपका पासवर्ड रीसेट हो जाएगा। अगर ये वाला मॉडल नहीं है तो अलग तरीका है, तो उसके बारे में अभी थोड़ी देर बात करेंगे। सो गाइस मुझे मेरा पासवर्ड नहीं पता, तो आपने सबसे पहले स्टेप क्या करना है, आपने जो यूजर नेम एडमिन लिखा हुआ है आपको यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ट्रिपल एट ट्रिपल एट का ऑप्शन आएगा, आपने इसे सेलेक्ट करना है। इसका पासवर्ड आप ट्रिपल एट ट्रिपल एट से चेक कर सकते हैं। अगर ट्रिपल एट ट्रिपल एट डालते हैं, जैसे मैं डालता हूँ, क्योंकि बाय डिफॉल्ट ये ट्रिपल एट ट्रिपल एट होता है, ये लोकल के लिए होता है, बेसिकली लॉगिन के लिए नहीं होता। तो मैंने छः बारी आठ डाल दिया है और करते हैं एंटर पे क्लिक, मेरा पासवर्ड ओपन हो जाएगा। लेकिन अब बात आती है कि मुझे इंटरनेट से भी लॉगिन करना है, तो वहां पे करने के लिए मुझे एडमिन का पासवर्ड चाहिए। तो आप सेटिंग पे जाके सेटिंग पे जाके यहाँ पे आपको जाना है डिफ़ॉल्ट और कर सकते हैं आप फंक्शन डिफ़ॉल्ट। तो गाइस ये तो हो गया पहला स्टेप कि अगर आपको ट्रिपल एट ट्रिपल एट का पासवर्ड पता है तो आप इस तरीके से अपने पासवर्ड को दो मिनट के अंदर, बल्कि दस सेकंड के अंदर रीसेट कर सकते हैं। आपका dvr रीसेट होगा और बाय डिफॉल्ट पासवर्ड जो होगा इसका एडमिन होता है, जो ये वाला मॉडल है इसका बाय डिफॉल्ट पासवर्ड एडमिन का एडमिन होता है, ट्रिपल एट ट्रिपल एट का ट्रिपल एट ट्रिपल एट होता है। तो सिंपल सी बात है, पहला स्टेप तो ये हो गया। अब बात करते हैं कि ट्रिपल एट ट्रिपल एट का पासवर्ड मुझे नहीं पता, तो सबसे पहले इसको लॉग आउट कर देते हैं। लॉग आउट कैसे करते हैं, मेन मेन्यू खोलना है और यहाँ पे एग्जिट का बटन है, एग्जिट पे क्लिक करते ही लॉग आउट का ऑप्शन आ जाएगा। तो लॉग आउट कर दिया। गाइस अब मुझे दिक्कत आ रही है कि मुझे एडमिन का पासवर्ड भी नहीं पता और मुझे ट्रिपल एट ट्रिपल का पासवर्ड भी नहीं पता। तो करना क्या है, आपने जाना है मेन मेन्यू खोलना है। अब मुझे इसका पासवर्ड नहीं पता तो आपको सहारा लेना पड़ेगा एक एप्लीकेशन का। चलेंगे मोबाइल फ़ोन पे, एक ऐप इंस्टॉल करेंगे और उसमें आपको दिखाऊंगा किस टाइप से आप इजी तौर पे अपना सुपर पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। सो गाइस आपको मेरा फ़ोन दिख रहा होगा, यहाँ पे मैंने खोलनी है एक एप्लीकेशन। तो प्ले स्टोर में जाके आप यहाँ पे सर्च करेंगे सुपर पासवर्ड।
गाइस super password search करते ही जो पहली ऐप आएगी वो आएगी CCTV super password. आपने इस ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। ये ऐप सिर्फ cp plus के लिए नहीं है, बाकी dvr के काम भी आती है। तो जल्दी कोशिश करूंगा बाकी भी जो उसके फीचर हैं वो भी लेके आने के। गाइस एक बार इस ऐप को इंस्टॉल होने देते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से इससे हम अपना पासवर्ड जनरेट कर सकते हैं। गाइस मेरी ऐप इंस्टॉल हो गई है, इसको ओपन कर लेते हैं। ओपन करके इसमें डिफ़ॉल्ट पासवर्ड लिस्ट आ जाएगी, तो आप इसमें चेक कर सकते हैं कि कौन-कौन से पासवर्ड कौन-कौन से dvr के लिए काम आते हैं, डिफ़ॉल्ट पासवर्ड क्या होते हैं। तो अब फिलहाल मैं रिसेट करना चाहता हूं, तो थर्ड ऑप्शन दहुआ आ रहा है। गाइस दहुआ और cp plus दोनों के लिए आपने दहुआ पे ही क्लिक करना है। यहाँ पे आएगा सिलेक्ट अ मेथड, तो आपने यहाँ पे क्लिक करके रीसेट विद सीरियल नंबर और reset with date and time, तो आपने reset with date and time पे क्लिक करना है। गाइस यहाँ पे आपने जो डेट डालनी है वो डालनी है जो आपके dvr में एग्जैक्ट अभी हो रही है। तो आप देख रहे हैं मेरे dvr में 11 अक्टूबर 2022 हो रहा है, तो इस पर भी मैंने 11 अक्टूबर 2022 सेलेक्ट करा हुआ है। बाय डिफॉल्ट आज की डेट आ रही है, तो इसको करते हैं ओके। अगर आपकी डेट dvr के लगा रही हो तो यहाँ पे डेट को आप चेंज कर लेना, और यहाँ पे सुपर पासवर्ड का ऑप्शन है, आपने उस पर क्लिक करना है। एक एडवर्टाइज आएगी, उसे क्लोज कर दीजिए, आपको तीन पासवर्ड मिलेंगे। तो जैसा आप देख रहे हैं nine six four, two nine two, five zero eight, nine six zero, five three zero, three two eight, ये तीन पासवर्ड वन बाय वन हम ट्राई करेंगे। तो सबसे पहले हम ट्राई करते हैं हमारा थर्ड पासवर्ड। सो गाइस पहला पासवर्ड में डाल दिया है, यहाँ पे करते हैं लॉगिन, तो इनवैलिड पासवर्ड 4 टाइम लेफ्ट। अब सेकंड डालते हैं दूसरा पासवर्ड जो सेंटर वाला है 508। अभी भी पासवर्ड काम नहीं किया। अब जो सबसे ऊपर पासवर्ड आ रहा है वो डाल के देख लेते हैं एक बारी, क्योंकि थर्ड पासवर्ड वही है। सो गाइस थर्ड पासवर्ड डाल दिया मैंने, एंटर पे क्लिक करके करते हैं ओके। सो गाइस मेरा जो मेन्यू है dvr का वो खुल गया है। सो दोस्तों मेरा पासवर्ड अनलॉक हो गया है। सेकंड मेथड ये वाला है कि आप इस ऐप के थ्रू भी अपने dvr के पासवर्ड को रीसेट कर सकते हैं। अब थर्ड आता है कि आपके पास ये वाला मॉडल ही नहीं है, आपके पास मॉडल है जिसमें फॉरगेट पासवर्ड का ऑप्शन आ रहा है। सो गाइस उसके लिए पूरी वीडियो बना रखी है मैंने। नीचे आपको ना एक प्लेलिस्ट दे रहा हूँ मैं, CCTV password reset या cp plus password reset करके आपको ऑप्शन मिल जाएगा। उसमें बेसिकली जैसे कि जितने भी मेथड है cp plus के पासवर्ड रिसेट करने के तकरीबन 6 से 7 मेथड है, जिसमें कि एक वाला मेथड है जिसमें कि हम बारकोड से स्कैन करके अपने रीसेट कर सकते हैं, उसकी वीडियो अवेलेबल है। एक है कि हमें पैटर्न लॉक तो पता है लेकिन पासवर्ड नहीं पता, उसकी वीडियो अवेलेबल है। बहुत जल्दी अगर आपके पास, अ, बारकोड से आप स्कैन करते हैं लेकिन आपको ईमेल आईडी भी नहीं पता, पासवर्ड आपके ईमेल पे नहीं आ सकता, तो भी एक वीडियो बना रहा हूँ जंपर शॉट कैसे करते हैं, और भी दो तरह के वीडियो और हैं जो कि उसमें प्लेलिस्ट में ऐड हो जाएंगी।
तो प्लेलिस्ट इसलिए बना रहा हूँ कि जब भी मैं फ्यूचर में वीडियो अपलोड करूँ तो उस प्लेलिस्ट में डाल दूँ और आपको ईजी तौर पे हेल्प मिल सके। गाइस उम्मीद करूँगा इस तरीके से आप अपने dvr का पासवर्ड से कर सकते हैं। नहीं तो इस तरीके से नहीं हो पाया, आपका मॉडल कोई भी है तो भी आप प्लेलिस्ट पे जाके बाकी सारी वीडियो देखे अपनी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल सकते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक पे क्लिक कर दीजिए। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आया हो तो आप इसको सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करके फ्यूचर नोटिफिकेशन के लिए ऑनेबल कर सकते हैं। अगर मन में कोई भी क्वेश्चन रह गया हो, नीचे प्लेलिस्ट है cp plus की ऑल सेटिंग की, उसमें जाके देख सकते हैं। अगर आपको उसकी सेटिंग भी वहाँ पे नहीं मिलती तो आप कमेंट बॉक्स में राइट कर दीजिए, मैं उसके लिए वीडियो जरूर बनाऊंगा। अगर अभी तक वीडियो अवेलेबल नहीं होगी तो। Thank you so much इस वीडियो को इतना लंबा देखने के लिए। Take care.